आज हम बात करेंगे कि आपके सांसद पर आपका कितना हक है हाल में ही आपने लोकसभा चुनाओं के लिए मत्दान किया बड़ी संख्या में आप घर से बाहर निकलें और अपने शेत्र से सांसदों का चुनाओं किया अब सांसद महोदे तो जीत कर दिल्ली चले गए लेकिन बतार एक भारतिय नागरिक आपका यह जैनना जरूरी है कि एक आम नागरिक का सांसद पर कितना हक होता है यानि कि एक नागरिक अपने सांसद से कौन कौन से काम करवा सकता है एक सांसद अपने शेत्र में लोकल एरिया डिवलप्मेंट स्कीम के तहत पाँच करोड रुपए खर्च करने की हैसियत रखता है अगर आप चाहें तो अपने अलाके की खराब और टूटी-फूटी सड़कों को बनाने के लिए सांसद से संपर्क कर सकते हैं वो इस पाँच करोड रुपए की राशी से सड़क का निर्मान करा सकते हैं अगर आप चाहें तो अपने शेत्र के सांसद से इलाके में स्कूल, कॉलेजों में भवन निर्मान के लिए भी मांग कर सकते हैं इसके साथ ही अगर आपके सांसद महोदय चाहें तो पुल, पुलिया, हैंट पर्म, ट्रांसफर्मर आदी भी आवर शक्ता के अनुसार लगवा सकते हैं अगर शेत्र के किसी व्यक्ति की तबियत बहुत ही जादा गंभीर है और उसे दिल्ली के एम्स जैसे बड़े अस्पतालों में इलास की जरूरत है तो ऐसे में आप अपने शेत्र के सांसत से तत्काल संपर्ग कर सकते है एक सांसत को ये अधिकार है कि वो किसी भी मरीज को इमर्जंसी की हालत में तत्काल इन बड़े अस्पतालों में एडमिट करने की अनुसान्सा कर सकता है इसके साथ ही एक सांसत का महत्वपूंट दायत्व होता है कि वो लोक सभा में अपने शेत्र की समस्याओं और जनता की मांगों को सरकार के सामने बेहत मजबूत और प्रभावी तरीके से रखता के अंदर सरकार की योजनाओं के अलावा रेलवे, डाक, संचार, रक्षा आदी जैसे शेत्रों की परियोजनाओं को अपने शेत्र में लाना एक सांसत की शमता, उनकी कुशलता और उनकी योगिता पर निर्भर करता है अगर आप अपने शेत्र से एक बहतर करमठ, जुझारू, शिक्षित और मजबूत सांसत जिता कर वेजते हैं तो निर्षित तोर पर आपके इलाके का विकास बहुत तेजी से होगा धन्यवाद